नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं, What is Genetic Drift. अब इस क्वेश्चन में आपसे ये पूछा जा रहा है कि Genetic Drift क्या होता है। देखो, ड्रिफ्ट का मतलब होता है चेंज आना और Genetic Drift का मतलब कि जीन्स के अंदर चेंज आना। किसी पॉपुलेशन के अंदर मेजॉरिटी के अंदर कौन से जीन्स प्रेजेंट हैं, अगर वो चेंज हो रहा है ना तो इसको बोलते हैं Genetic Drift. किसी पॉपुलेशन के अंदर मेजॉरिटी ऑफ द ऑर्गेनिजम्स की बॉडी के अंदर कौन से जीन्स प्रेजेंट हैं, अगर वो चेंज हो जाता है तो इसी को बोलते हैं Genetic Drift. अगर आपने डेफिनेशन लिखनी है तो ऐसे लिखोगे, the change in the frequency of some genes in the population even if they give no survival advantage is called genetic drift. अगर किसी पॉपुलेशन के अंदर जो जीन्स है ना, जीन्स की फ्रीक्वेंसी के अंदर चेंज आ रहा है और ऐसा चेंज आ रहा है जिसकी वजह से कोई सर्वाइवल एडवांटेज भी नहीं मिलता, तो इसी को बोलते हैं Genetic Drift. जब जीन्स के अंदर कोई ऐसा चेंज आता है ना जिसकी वजह से सर्वाइवल एडवांटेज मिलता हो तो उसे बोलते हैं नेचुरल सिलेक्शन। और जब जीन्स के अंदर कोई ऐसा चेंज आता है जिसकी वजह से कोई सर्वाइवल एडवांटेज नहीं मिलता तो इसको बोलते हैं genetic drift. Genetic drift occurs because of an accident in small population. और Genetic Drift तब होता है जब किसी स्मॉल पॉपुलेशन के अंदर किसी एक्सीडेंट की वजह से अचानक ही कोई जीन्स की फ्रीक्वेंसी इंक्रीज हो जाती है। मैं आपको एग्जांपल देता हूं, उससे आपको और अच्छे से क्लियर हो जाएगा। मान लेते हैं कि कोई माउंटेन रेंज है और माउंटेन के ऊपर काफ़ी सारे बुशेज हैं, झाड़ियाँ हैं और उन झाड़ियों के अंदर बीटल्स रहते हैं। अभी जो बीटल की पॉपुलेशन है ना, उनके अंदर ज़्यादातर जो बीटल्स हैं वो रेड कलर के हैं और थोड़े से बीटल्स हैं जो कि ब्लू कलर के हैं। झाड़ियों के अंदर कौन रहता है? बीटल्स रहते हैं। बीटल की जो पॉपुलेशन है उनके अंदर ज़्यादातर जो बीटल्स हैं वो रेड कलर के हैं और कुछ स्मॉल परसेंटेज के अंदर जो बीटल्स हैं वो ब्लू कलर के हैं। अब कोई एक्सीडेंट हो जाता है जिसकी वजह से ज़्यादातर जो रेड कलर के बीटल्स हैं ना वो डेड हो जाते हैं, बाय चांस जो ब्लू कलर के बीटल्स हैं वो बच जाते हैं। तो ब्लू कलर के बीटल्स पहले वो पॉपुलेशन के अंदर माइनॉरिटी थे क्योंकि ज़्यादातर रेड कलर के बीटल्स थे, पर एक्सीडेंट के अंदर ज़्यादातर रेड कलर के बीटल्स ही डेड हुए, ब्लू कलर के बीटल्स बाय चांस बच गए थे। तो ब्लू कलर के बीटल्स जो कि पहले परसेंटेज वाइज अगर देखा जाए तो माइनॉरिटी था, एक्सीडेंट के बाद अब ये जो ब्लू कलर के बीटल्स हैं ये मेजॉरिटी हो गया है। मतलब ब्लू कलर की जो जीन्स है ना उसकी फ्रीक्वेंसी इंक्रीज हो गई है। पहले पॉपुलेशन के अंदर ज़्यादातर जो बीटल्स हैं वो रेड कलर के थे, मतलब रेड कलर के जीन की फ्रीक्वेंसी ज़्यादा थी, large percentage of the population वो रेड कलर के बीटल्स का था।
लेकिन अब क्या है, ब्लू कलर के जो बीटल्स हैं ना उनकी क्वांटिटी ज़्यादा हो गई है, मतलब जो ब्लू कलर के जो जीन्स हैं उसकी फ्रीक्वेंसी इंक्रीज हो गई है। अब ब्लू कलर का होने से कोई सर्वाइवल एडवांटेज तो मिलता नहीं है, क्योंकि जो झाड़ियाँ होती हैं वो तो ग्रीन कलर की होती है। ग्रीन कलर के बुशेस के अंदर रेड कलर के बीटल भी आसानी से नज़र आते हैं, तो क्रोज उनको खाएंगे। और ग्रीन कलर के बुश के अंदर, ग्रीन कलर की झाड़ियों के अंदर जो ब्लू कलर के बीटल्स हैं वो भी आसानी से नज़र आते हैं, तो ब्लू कलर का होने से कोई सर्वाइवल एडवांटेज नहीं मिलता। फिर भी अगर ब्लू कलर के जीन की फ्रीक्वेंसी इंक्रीज हो जाती है तो इसी को बोलेंगे Genetic Drift. क्लियर हुआ? जीन्स की फ्रीक्वेंसी में चेंज आना, भले ही उससे कोई सर्वाइवल एडवांटेज ना मिलता हो, तो इसी को हम बोलते हैं genetic drift. The change in the frequency of some genes in the population even if they give no survival advantage is called genetic drift. And genetic drift occurs because of an accident in a small population. अगर आपने एग्जाम्पल देके एक्सप्लेन करना हो ना, तो ये बीटल वाला एग्जाम्पल देके आप Genetic Drift को काफ़ी आसानी से एक्सप्लेन कर सकते हो। आप ऐसे लिखोगे, consider a group of red beetles. हम मान लेते हैं कि स्टार्टिंग में हमारे पास ना रेड कलर के बीटल्स हैं। They live in some bushes with green leaves. और ये वाले बीटल्स जहाँ पे रहते हैं ना, वहाँ पे जिन झाड़ियों में ये रहते हैं वहाँ पे ग्रीन कलर के ही लीव्स हैं। Let us imagine that crows eat these beetles. अब यहाँ पे होता क्या है, जो क्रोज हैं वो आके इन बीटल्स को खा जाते हैं। तो ये झाड़ियाँ हैं, झाड़ियों के अंदर ये जो बी लिखा हुआ है ना, ये बीटल्स को रिप्रेजेंट कर रहे हैं। इन झाड़ियों में, इन बुशेस के अंदर बीटल्स रहते हैं और क्रोज आके इन बीटल्स को खा जाते होते हैं। A color variation arises during reproduction so that there is one beetle that is blue in color instead of red. अब ये वाले जो बीटल्स हैं वो सेक्सुअली रिप्रोड्यूस करते हैं ना, और जो सेक्सुअली रिप्रोड्यूसिंग ऑर्गेनिजम्स होते हैं उनके अंदर वेरिएशन आता होता है। तो कलर के अंदर वेरिएशन आया, मतलब इस बीटल की पॉपुलेशन के अंदर एक ऐसा बीटल पैदा हो गया जो कि ब्लू कलर का था। बाकी सारे जो बीटल्स हैं वो रेड कलर के हैं, लेकिन एक बीटल यहाँ पे ऐसा पैदा हो गया जो कि ब्लू कलर का है। This beetle can pass the colour on to its progeny so that all its progeny beetles are blue. अब ये वाला जो बीटल है वो अपनी इस कलर को अपनी नेक्स्ट जनरेशन में पास ऑन कर देगा, तो उस बीटल से आगे और जितने ज़्यादा बीटल्स पैदा होंगे ना, वो सारे के सारे ब्लू कलर के होंगे। In the population as it expands there are a few blue beetles but most are red. ये वाली जो पॉपुलेशन थी ना बीटल्स की, उसमें वैसे तो सारे के सारे जो बीटल्स हैं वो रेड कलर के थे, ये जो झाड़ियाँ हैं वो ग्रीन कलर की हैं, जो बीटल्स हैं वो रेड कलर के हैं। अब हुआ ये था कि एक घर के अंदर ऐसा बीटल पैदा हो गया जो कि रेड की बजाय ब्लू कलर का था।
अब ये वाला जो बीकल है ना, जो ब्लू कलर का है, इससे और जितने ज़्यादा बीकल्स पैदा होंगे वो सारे के सारे भी ब्लू कलर के ही होंगे। कलर में वेरिएशन आया था। अब ब्लू कलर का होने की वजह से कोई सर्वाइवल एडवांटेज तो मिलता नहीं है। ब्लू कलर का होने की वजह से कोई सर्वाइवल एडवांटेज तो मिलता नहीं है, क्योंकि जो झाड़ियाँ हैं वो तो ग्रीन कलर की हैं। ग्रीन कलर की झाड़ियों के अंदर रेड कलर के बीकल्स भी नजर आएंगे तो क्रोज आके उन्हें खाएंगे। ब्लू कलर के बीकल भी नजर आएंगे तो क्रोज आके उनको भी खाएंगे। तो जो ब्लू कलर का बीकल होना, उससे कोई सर्वाइवल एडवांटेज नहीं मिलता। इसलिए पॉपुलेशन के अंदर ना ब्लू कलर के जो बीकल्स हैं वो सिर्फ थोड़े से ही हैं। ज़्यादातर जो बीकल्स हैं वो अभी भी इस पॉपुलेशन के अंदर रेड कलर के ही हैं। इसके बाद आगे आप ऐसे लिखोगे, but at this point an elephant comes by and stamps on the bushes where the beetles live. अब हुआ ये, ये वाले बीटल्स जहाँ पर रहते थे ना, वहाँ पे एक एलिफेंट आया और एलिफेंट ने ज़ोर से इन्हीं झाड़ियों के ऊपर अपना पैर रख दिया। ये जो लिखा हुआ है ना स्टैम्प्स ऑन द बुशेस, इसका मतलब यही है कि एलिफेंट ने ज़ोर से अपना जो पैर है वो इन बुशेस के ऊपर, इन झाड़ियों के ऊपर रख दिया जहाँ पर ये वाले बीटल्स रहते थे। This kills most of the beetles, तो इसकी वजह से ज़्यादातर जो बीटल्स हैं वो मर गए हैं, वो डेड हो गए हैं। By chance the few beetles that have survived are mostly blue. By chance the few beetles that have survived are mostly blue. देखो पहले इस पॉपुलेशन के अंदर ज़्यादातर जो बीटल्स हैं ना वो रेड कलर के थे, बहुत ही कम ऐसे बीटल्स थे जो कि ब्लू कलर के थे। जब एलिफेंट ने अपना पैर रखा ना तो बाय चांस जहाँ पे ब्लू कलर के बीटल्स थे ना वहाँ पे पैर नहीं पड़ा उसका, तो जो ब्लू कलर के बीटल्स हैं वो बच गए और ये जो रेड कलर के बीटल्स हैं ये सारे के सारे रेड कलर के बीटल्स डेड हो गए। बहुत ही कम रेड कलर के बीटल्स बचे, ज़्यादातर जो ब्लू कलर के बीटल्स हैं वो बच गए। The beetle population slowly expands again, but now the beetles in the population are mostly blue. अब सेक्सुअली रिप्रोड्यूस करके जब ये वाले बीटल्स, बचे हुए बीटल्स अपनी पॉपुलेशन को इंक्रीज करेंगे तो अब इनकी पॉपुलेशन के अंदर ज़्यादातर जो बीटल्स है ना वो ब्लू कलर के ही होंगे। देखो ये जो रेड कलर के बीटल्स थे, ये रेड कलर के बीटल्स तो डेड हो गए थे ना, ज़्यादातर ब्लू कलर के बीटल्स ही बचे थे। तो जब ये रिप्रोड्यूस करेंगे ब्लू कलर के बीटल्स की वजह से आगे और ज़्यादा ब्लू कलर के बीटल्स ही पैदा होंगे, तो ये जो ब्लू कलर के बीटल्स है ना वो अब ज़्यादा हो जाएंगे पॉपुलेशन के अंदर। पहले रेड कलर के बीटल्स पॉपुलेशन में काफ़ी ज़्यादा थे, इस एक्सीडेंट की वजह से रेड कलर के बीटल्स मर गए। अब जब बीटल्स की पॉपुलेशन इंक्रीज होगी तो पॉपुलेशन के अंदर अब ब्लू कलर के जो बीटल्स हैं वो ज़्यादा हो जाएंगे।
ब्लू कलर का होने की वजह से कोई सर्वाइवल एडवांटेज नहीं मिलता है। ब्लू कलर के बीटल्स भी ग्रीन कलर के लीव्स के अंदर आसानी से नजर आते हैं, क्रोज आके इनको खा जाते हैं। बस एक्सीडेंटली क्या हुआ, ब्लू कलर के जो बीटल्स है ना उनकी पॉपुलेशन इंक्रीज हो गई है। इसी को बोलते हैं Genetic Drift. जब बाय चांस किसी एक्सीडेंट की वजह से किसी एक जीन की फ्रीक्वेंसी, मतलब एक जीन की जो पॉपुलेशन है वो इंक्रीज हो जाती है, तो उसी को बोला जाता है genetic drift. The blue beetles which was a minority suddenly became a majority because of an accident. Blue colour का बीटल होना वो पहले एक माइनॉरिटी था, लेकिन इस एक्सीडेंट के बाद जो ब्लू कलर के बीटल्स हैं वो इस पॉपुलेशन के अंदर मेजॉरिटी हो गया। इसी को बोलते हैं Genetic Drift.